टूडेँ विल डिस्कस आट्चनोमिक मोइमेंट पार्ट好了, जैसे हमें पता था के आट्चनोमिक मुऊमेंट वेक्यूल रिलेटेट बात होगी उसके अंदर कुछ नो कुछ ऐसी चेंजिंग्स होंगी जिसकी वज़ा से प्लांट के अंदर मुमेंट्स होगी अब क्या होता है कि तर्गर के अंदर चेंजिंग्स आती हैं जिसके उड़ा से साइज ऑफ दिस सेल इंक्रीज और डिक्रीज होता है अब इसे हम बेसिकली देख लेते हैं कि जिसना हमारे पास एक एक जैंपल है इसकी तच मी नॉट तच मी नॉट के अंदर यह प्लांट है इसे जो ही आप टच करते हैं इसके जो लीव्ज हैं वो क्लैप्स कर जाते हैं होता क्या है कि मिसाल के तोर पर यह इसका सेल है सेल के अंदर एक वैक्यूल है ठीक है वैक्यूल के अंदर जो यानिके हमारे पास इसके गेट्स वगएर होते हैं जिसके थूरू मोमेंट्स ऑफ वाटर और आइन्स की मूवमेंट होती है जो ही इसे हम हाथ लगाते हैं तो इसके अंदर देखा गया है कि पोटाशियम आइन मूव कर जाता है जिसकी वज़ासे सारा के सारा जो पानी है वो मूव कर जाता है जिसकी वज़ासे जो सेल का साइज है वो small हो जाता है यानि के छोटा size हो जाता है जिसकी वज़ासे हमारा plant का जो पॉर्शन है specific portion उसके अंदर movement होती है अब इसके अंदर इसकी मजीद थोड़ी सी types देख लेते हैं कि अब हमारे पास क्या है कि sleep movements sleep movements एक इसकी मजीद टाइप है जिसके अंदर क्या होता है कि lowering of the leaves होता है कि जो हमारे पार leaves है प्लांट के जुक जाते हैं शाम के वगद अब इसकी मिसाल हमारे पार bean plants है ठीक है और इसके अलावा अगर आप देखें तो इसके अंदर होता गया है कि यह देखने हमारे पास यह एक stem है stem के साथ यह हमारे पास leaf का portion जा रहा है ठीक है अब इसके अंदर यह देख लें लीव है ठीक है अब इस जो swollen portion है अगर आप देखें इसे खुद तो आपको यह उमीद है कि नजर आ जाएगा तो इसे क्या कहते हैं pulvenous portion है इसके अंदर क्या होता है कि सारा कमाल इसी चीज़ का है अगर हम इसे थोड़ा सा बड़ा करके देख लें इस pelvis को इसके अंदर हमारे पास दो सेल होते हैं अल्मोस ठीक है एक उपर होता है एक नीचे होता है तो शाम के वक्त क्या होता है कि इस वाले सेल का target pressure low कर जाता है जिसकी वजासे यह collapse कर जाता है और उसके नत दूबारा water intake होता है और जो हमारा leaf है वो दूबारा अपनी असल farm में आना शुरू हो जाता है ठीक है अब हम इसकी डूसरी type की बात करते है rapid movements of leaves rapid movements of leaves इसकी जैसे कि हमारे पर सबसे एहम मिसाल जो है touch me not क्या है touch me not plant है जो ही हाथ लगाते है within two to three seconds इसके जो leaves हैं वो collapse कर जात हैं अब इसके अंदर वही बात है कि potassium iron का exosmosis बगयरा potassium iron सबसे पहले निकलता उसके पीछे आपको बता है कि जूहीं अगर salt की concentration जहां ज्यादा होगी water की movement भी उसी site पर होगी potassium iron cell से बाहर निकलेगा तो इसके मतलब है कि वहां से water भी बाहर exosmosis होगी जिसकी वजा से यह जो हमारे चुई मुई के जो पते हैं वो जल्दी से collapse कर जाते हैं अब हम इसकी जो हमारे plants के अंदर moment है उसकी तीसरी टाइप पर आने लगे हैं जिसे हम कहते हैं growth moments के अंदर क्या होता है कि unequal growth होती है unequal growth होती है कहां पे two sides of the plants organ plants की जो sides है उसकी वहां पे ही कुछ ऐसा होत बिसे के लिए growth हमें कहां कहां देखने को मिल सकती है stem के अंदर देखने को मिल सकती है roots के अंदर tendrils के अंदर और birds के अंदर देखने को मिल जाकती है अब जो growth moments है उसे मजीद तीन types में divide किया गया जिसके अंदर हमारे बाद सबसे पहले happiness tea hyponasty और notation ठीक है इसा one by one हम देखे देखेंगे अब happiness tea के अंदर how we can define happiness tea happiness tea को simply हम define कर सकते हैं कि opening of the bird बयानी के हमारे पास bird का खुलना happiness tea के लागता है इसके अंदर होता गया है मिसाल के तोर पे यह हमारे पास एक bird ठीक है यह एक bird इसके जो low upper portion है ठीक है happiness tea में जो upper part of leaf है यहां पे growth ज्यादा होती है और lower part में growth कम होती है जिसके नतीजे में क्या होता है कि upper part grow ज्यादा कर जाता है और lower part वहीं पे रहता है तो इसकी विज़ाद से opening of the leaf भी होता है ठीक है अब hyponist tea को हम simply define कर सकते है closing of the bird closing of the bird के अंदर क्या होता है कि जो plant का upper surface है उसके अंदर जो growth है वहां पे कम यानि के growth हो रही होती है और lower surface पे जो growth है वह हाई होती है जिसकी वज़ाद से जो हमारा bird है वह close रहता है ठीक है अब इसके बाद हम आजाते हैं अपना last type पे तो आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत सारी बेलें कदू अगयरा की तो उसके अंदर इस तरह के spring type से होते हैं ठीक है इस तरह की जो apex के उपर young stem के अंदर जो growth हो रही होती है उसे nutation कहते हैं क्या कहते हैं nutation कहते हैं अब यह दो तरह की हो सकती है जिग-जैग मैनर में भी हो सकती है और हमारे पास circumnutation भी हो सकती है यह plant to plant vary करती है